नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। जहां पूरे देश में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जमकर विरोध हो रहा है, शांतिपूर्वक तरीके से लोग धरने पर बैठे हैं और अपनी बात को रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन हैदराबाद में एक नया मामला सामने आया है इसी नागरिकता को लेकर और इसी npr nrc को लेकर, जहां जमकर विरोध हो रहा है वहीं पर नागरिकता साबित करने की बात कही जा रही है। हैदराबाद का मामला है, मोहम्मद सत्तार को लेकर ये कहा जा रहा है कि अब उन्हें अपने दस्तावेज लेकर आने पड़ेंगे और अपनी नागरिकता साबित करनी पड़ेगी। यानी कि एक तरीके से सरकार जो चाहती थी वही होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि जहां पर ना तो उनकी बात मानी जा रही है और लगभग इतने महीनों से लोग विरोध जता रहे हैं और ये जाहिर करना चाहते हैं कि दोबारा नागरिकता साबित करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही नागरिकता संशोधन कानून को आना चाहिए, ना ही npr रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ना ही इसके तहत nrc को होना चाहिए। सबसे पहले अमित शाह ने खुद ये कहा था कि npr एक जनगणना है, ये हर साल होती है और इसके तहत सिर्फ ये देखा जाता है कि यहाँ पर कब से आप रह रहे हैं। लेकिन उसके बाद फिर nrc आता है, उसमें भी यही बोला जाता है कि आपको दस्तावेज दिखाने होंगे, आपको प्रूफ करना होगा कि आप नागरिक हैं कि नहीं हैं। यानी कि यहाँ पर साबित होता है कि उस मुद्दे को जब अमित शाह ने ये कहा था कि हम nrc को नहीं लेकर आए हैं, ये तो पुरानी सरकार का पैतरा था, उसी के नक्शे कदम पर हम यहाँ चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ऐसे में nrc को हटाने की भी बात अमित शाह ने कह दी थी। सिर्फ और सिर्फ वो नागरिकता संशोधन कानून पर, अ, डटे हुए थे, अड़े हुए थे। लेकिन यहाँ पर जब हैदराबाद का एक मामला सामने आता है और ये कहा जाता है कि उस व्यक्ति को उसकी नागरिकता साबित करनी है और ये साबित करने के लिए किसी और ने ही नहीं, आधार कार्ड के जो, अ, कहा जाता है कि आधार कार्ड को लेकर सवाल खड़े किए गए हैं। ये बोला गया है कि आधार कार्ड उनका फर्जी है और आधार कार्ड के तहत उनकी नागरिकता को लेकर कई सवाल खड़े किए जा रहे थे। जिस पर यह भी बता दें कि, अ, जो सत्तार के वकील थे उन्होंने ये दावा पेश किया है कि यहाँ पर कानून के तहत आधार को नागरिकता साबित करने का प्रूफ नहीं माना जाता है, तो ऐसे में आप उन पर सवाल नहीं खड़े कर सकते कि वो फर्जीवाड़ा है कि नहीं है, या घुसपैठिए हैं या असम से आए हैं, ऐसे सवाल उन पर नहीं दागे जा सकते हैं। लेकिन फिर भी नागरिकता साबित करने की बात युदई ने उन्हें कहा है और बोला है अगर दस्तावेज उनके दिख जाते हैं और वो साबित कर पाते हैं कि वो भारत के नागरिक हैं तो सही, अगर वो साबित नहीं कर पाते हैं तो उन पर सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है और उनसे पूछताछ की जाएगी कि वो कहाँ से आए हैं और उनके पास दस्तावेज क्यों नहीं है। ये मामला पूरा हैदराबाद से सामने आया है। अब इस मुद्दे को लेकर जो गरमाया हुआ है और लगातार इस पर सभी अपनी टिप्पणियां पेश कर रहे हैं कि आप ऐसे किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते कि वो भारत का नागरिक है या नहीं है। तो इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है? ये खबर है, इस खबर को लेते हुए आप क्या सोचते हैं, कैसी है आपकी विचारधारा कि क्या जो हैदराबाद में मोहम्मद सत्तार को लेकर सवाल खड़े किए गए हैं, नागरिकता साबित करने की बात उन पर कही गई है, क्या वो सही है और क्या आधार कार्ड को नागरिकता प्रूफ होने का दस्तावेज नहीं माना जाता है? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।